हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के एडमिशन्स के बारे में बात करने जा रहे हैं। एडमिशन से रिलेटेड जिन जिन बच्चों को डाउट्स है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और क्या-क्या क्वेश्चंस आ रहे हैं बच्चों को दिमाग में ये भी हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा ही था कि आपको कोई वीडियोस नहीं मिल रही है या फिर आपको वीडियो ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है और आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, क्या उस पर अपलोड है या नहीं है, ये आप जब कमेंट कर देंगे तो मैं अलग से वीडियो आपको बना दूंगा ताकि मैं आप लोगों को कंफर्म कर दूंगा कि ये वीडियोस चैनल पे अपलोड है। आप कैसे चेक कर सकते हैं ये मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ क्योंकि अलग से वीडियो नहीं बनाई जा सकती। तो आइए हम एक एक करके बात करते हैं जो जो बच्चों के क्वेश्चन थे और उसके आंसर्स के बारे में, और ये सबके लिए इंपॉर्टेंट है ताकि आप लोगों को भी पता रहे कि ये वीडियोस चैनल पर अपलोड हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं। सबसे पहला डाउट जो मोहम्मद उबैद जी का था, भाई please on B A L L B 2021। तो बी ए एल एल बी की आपको एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करनी है ये वीडियो अपलोड हो चुकी है, आप चैनल पे देख सकते हैं। ठीक है, how to crack जो है आप प्लेलिस्ट पे जाएं, how to crack Jamia Millia Islamia entrance test. आप जब चैनल पेज पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको बी ए एल एल बी के जो है how to crack की वीडियो मिल जाएगी, आपको तैयारी कैसे करनी है इसके बारे में आपको डाउट नहीं होना चाहिए। और बी एल एल बी के एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर भी चैनल पे अपलोड हैं, 2019 के भी और 2020 के भी। ठीक है, तो 2019 का आप देखेंगे सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल पे अपलोड है और 2019 का आपको दिखेगा कि कहीं पे अपलोड नहीं है, बाकी भी जल्द अपलोड हो जाएंगे। ठीक है, तो बी एल एल बी का बच्चों के जो आप डाउट आ रहा होगा, बी एल एल बी वालों का डाउट नहीं आना चाहिए, वीडियो अपलोड है। फिर भी बच्चे अगर डाउट्स करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, मैं अगली वीडियो में भी उसके रिगार्डिंग ज़रूर बताऊंगा। Next second doubt, sir about BCom entrance test syllabus. तो बीकॉम एंट्रेंस टेस्ट सिलेबस की भी वीडियो अपलोड है, बीकॉम की भी, बीबीए की भी और बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स की। जैसे आप लोगों को पता ही है इन तीनों के लिए एक ही एंट्रेंस टेस्ट देना होता है आपको। तो इसकी भी एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस की वीडियो अपलोड है, आप चैनल पे वही how to crack वाली प्लेलिस्ट पर चेक कर सकते हैं। आप अगर अदर किसी और कोर्स की भी एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप एक बार जो है how to crack Jamia Millia Islamia entrance test के पेज पर जाएं, सॉरी DAKIYA INFO हमारे चैनल के पेज पर जाएं और वहां पर आप प्लेलिस्ट में चेक करें। देखिए सबकी प्लेलिस्ट इसीलिए बना रखी है ताकि आप लोगों को वीडियो ढूंढने में आसानी हो, आपको मुश्किल ना आए वीडियो ढूंढने में, इसीलिए प्लेलिस्ट बना रखे ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। ठीक है, आइए नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड। थर्ड भी जो है, थर्ड वाला डाउट अगर हम बात करें और जो सेकंड वाला डाउट है ये सबसे ज़्यादा बच्चों का डाउट है। ठीक है, और सबसे ज़रूरी डाउट जो ये है कि फर्स्ट कट ऑफ में मार्क्स कैसे एडमिशन आ सकता है।
ठीक है। इसके लिए जो है how to crack की वीडियो जो है एक अपलोड होगी, अभी इसके बाद ही अपलोड होगी वीडियो वो how to crack की अगली वीडियो, तो उसमें आप लोगों को अंदाज़ा लग जाएगा। मैंने आप लोगों को वैसे भी बता रखा है कि आपको अगर एंट्रेंस टेस्ट क्लियर करना है तो आपको प्रिपरेशन सही तरीके से करनी है। अगर आप प्रिपरेशन सही तरीके से करेंगे, एक ऑन एंड एवरेज मार्क्स लेके चलेंगे तो आपका एंट्रेंस टेस्ट ईजिली निकल जाएगा, मुश्किलें नहीं होती है, ये मैं आप लोगों को पहले बता दूं, ठीक है। आइए नेक्स्ट डाउट की बात करते हैं। सर हिस्ट्री का सिलेबस, तो हिस्ट्री का सिलेबस के लिए जो बच्चे ने कमेंट करा था हुमायरा भट्ट जी ने, तो हिस्ट्री का सिलेबस की वीडियो भी अपलोड हो गई है चैनल पे, अब आप देख सकते हैं, ठीक है। तो हिस्ट्री के भी सिलेबस की वीडियो अपलोड है, उसके लिए भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, वही how to crack वाले पे आपको Jamia Millia Islamia entrance test के सिलेबस चैनल पेज पे जाना है, आपको प्लेलिस्ट चेक करनी है, और हिस्ट्री ऑनर्स के एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर भी चैनल पे अपलोड हैं, आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। तो हिस्ट्री के लिए आप चेक कर सकते हैं। बी एल एल बी के लिए एक वीडियो बनाए सिमरन खान, तो बी एल एल बी के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। तो बी एल एल बी का आप लोगों को पता होना चाहिए, अब कैसे चेक करना है, पेपर भी है, अपलोड है, ठीक है। नेक्स्ट है Mridul Gupta sir B A honours Hindi के सॉल्व क्वेश्चन पेपर की वीडियो। हाँ, बी ए ऑनर्स हिंदी का भी एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस की वीडियो अपलोड कर दी है, जैसे कि कई बच्चे बोल रहे थे, तो हिंदी की अपलोड है। हाँ, पेपर की भी वीडियो जो है जल्द से जल्द अपलोड करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। हिस्ट्री का मैंने आप लोगों को बता दिया। बी ए पॉलिटिकल साइंस, देखिए Mohammad Shakir, BA political science की प्रिपरेशन की वीडियो अपलोड है, अच्छे से अपलोड है, पहले वाली भी अपलोड है और लेटेस्ट वीडियो भी अपलोड हो चुकी है। डिटेल आपको सिलेबस कैसे प्रिपरेशन करनी है, तो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस की भी आप जो है चैनल पे देख लेंगे, उसकी वीडियोस भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। और आपको कैसे क्रैक करना है ये भी वीडियोस हैं, और एंट्रेंस पेपर 2016 से लेके 2020 तक के चैनल पे अपलोड हैं, तो आपको इसके रिगार्डिंग भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप पेपर भी आराम से ईजिली देख पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट ब्यूटीफुल थॉट्स लिखते हैं, एक स्टूडेंट दो फॉर्म भर सकते हैं। बिल्कुल, आप कितने भी फॉर्म फिल कर सकते हैं, बस आपको ये ध्यान रखना है एलिजिबिलिटी कंडीशन चेक कर लेनी है। आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो आप फॉर्म जितने मर्जी फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप किसी कोर्स के लिए एलिजिबल नहीं हैं और आप वो फॉर्म फिल कर देते हैं तब आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप फॉर्म के लिए अगर एलिजिबल हैं, आप उसकी एलिजिबिलिटी कंडीशन चेक कीजिए, कोई स्पेशल रिक्वायरमेंट तो नहीं है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, तब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। और बीए पॉलिटिकल साइंस का, तो बीए पॉलिटिकल साइंस का मैंने आप लोगों को बता दिया। तो बीए पॉलिटिकल साइंस वाले का, बीबीए का, बीकॉम का, इससे रिलेटेड सबसे ज़्यादा बच्चों के डाउट्स है बीए एलएलबी का।
तो मैंने आप लोगों के सारे डाउट्स इसीलिए बता दिए, सब चैनल्स पे अपलोड है बिल्कुल। और भी कंटिन्यू कभी भी किसी का भी डाउट आएगा उसको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, क्योंकि ये सेम डाउट सेम बच्चों के आ रहे हैं। आप लोग प्लेलिस्ट, अगर आपको प्लेलिस्ट ढूंढनी नहीं आ रही है, कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप वो भी मुझसे जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बता दूंगा कि चैनल पे आप लोग कैसे चेक करें, क्योंकि चैनल पे सारी चीज़ें अपलोड है, कवर है। जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड कई बच्चों ने कहा जनरल अवेयरनेस जो है जामिया के पेपर की अपलोड है काफ़ी हद तक, और जो बाकी बच भी गए पेपर वो भी अपलोड हो रही है, पेपर से पहले ही अपलोड हो जाएगी वीडियो, ठीक है। ये जो थे डाउट जो कि कॉमन डाउट थे सारे बच्चों के, वो मैंने आप लोगों को बता दिया। और जो है बाकी डाउट जैसे जैसे आएंगे मैं उनको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। और एक और बच्चे का डाउट था कि प्राइवेट और रेगुलर में क्या फ़र्क है। देखिए इसके लिए एक वीडियो अलग से बना रखी है, प्राइवेट, रेगुलर और डिस्टेंस तीनों में क्या डिफरेंस है, इसके लिए अलग से वीडियो बनाई हुई है, तो वो भी आप वीडियो देख लीजिएगा, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और बाकी जो बचे हुए सिलेबस हैं उसकी वीडियो जो है जल्द से जल्द अपलोड हो जाएगी, उसके रिगार्डिंग आप लोगों को परेशान नहीं होना है, ठीक है। कोशिश करेंगे जो है जल्द से जल्द जो है बचे कुचे सिलेबस भी हम चैनल पे अपलोड कर दें, ठीक है। Thank you.